हेलो दोस्तों, आज हम आपको लिए चलते हैं एशिया का एक हैरतअंगेज देश आर्मीनिया। आर्मीनिया को एशिया का सबसे हैरतअंगेज देशों में से एक माना जाता है। दोस्तों, आर्मीनिया काला सागर और कैस्पियन सागर के बीच स्थित है। यह एक बेहद ही आकर्षक देश है। दोस्तों, यह देश बेहद ही आकर्षक होने के बावजूद यह देश बहुत ही विचित्र है। तो आइए जानते हैं आर्मीनिया के बारे में कुछ दिलचस्प बातें एवं महत्वपूर्ण जानकारी। दोस्तों, आर्मीनिया अपनी पूर्वी और उत्तरी सीमा को जॉर्जिया और अजरबैजान के साथ तथा दक्षिणी और पश्चिमी सीमा को ईरान और तुर्की के साथ साझा करती है। दोस्तों, इस देश की राजधानी एरावन है, जो कि इस देश का सबसे बड़ा शहर भी है। दोस्तों, इस देश का क्षेत्रफल 29,743 वर्ग किलोमीटर है, जो कि हमारे देश के एक राज्य केरला से भी छोटी है। आकार के लिहाज से अगर देखा जाए तो ये विश्व में 139वें नंबर पर आता है। दोस्तों, अगर पॉपुलेशन की बात की जाए तो इस देश की जनसंख्या लगभग 30 लाख है। दोस्तों, अगर धर्म की बात की जाए तो इस देश में 92% लोग ईसाई धर्म को मानते हैं। दोस्तों, इस देश को वेल एडुकेटेड देश भी कहा जाता है, अर्थात इस देश का लिटरेसी रेट 99% है। दोस्तों, आर्मीनिया को एक विकसित देश माना जाता है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, एक विकसित देश होने के बावजूद इस देश की करेंसी हमारे देश के रुपए से तकरीबन 6.5 गुना कमजोर है, यानी कि एक भारतीय रुपया बराबर 6.54 आर्मीनिया ड्रम के बराबर होता है। दोस्तों, इस देश में भी हमारे देश की तरह ही बाईं ओर गाड़ी चलाई जाती है और इस देश का कॉलिंग कोड +374 है। दुनिया का सबसे लंबा केबल कार। दोस्तों, दुनिया का सबसे लंबा non stop double track cable car Armenia में ही मौजूद है, जिसका नाम विंग्स ऑफ टाटेव है, अर्थात तातवे की पंख। इस डबल ट्रैक केबल कार की लंबाई 5.7 किलोमीटर है, जिसका शुभारंभ 16 अक्टूबर 2010 को किया गया था। यह दुनिया का एकमात्र non stop double track cable car है, जिसका नाम Guinness book of world record में भी दर्ज है। शतरंज खेल का विशेष महत्व। दोस्तों, जहां शतरंज को एक बहुत ही अच्छा दिमागी खेल माना जाता है, जो कि दिमाग को तेज और तंदुरुस्त बनाता है, इसी महत्व को देखते हुए आर्मीनिया में शतरंज यानी कि चेस सीखना अनिवार्य है। यही कारण है कि आर्मीनिया में 2011 से सभी स्कूलों में शतरंज कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में पढ़ाई जाती है। दरअसल आर्मीनिया लोगों का मानना है शतरंज बच्चों के चरित्र को तो अच्छा बनाता ही है, साथ ही उसके जीवन में आगे बढ़ने की योजना बनाने में भी मददगार साबित होता है। पवित्र पर्वत की मान्यता।
दोस्तों, जिस तरह हमारे देश में कैलाश पर्वत को एक पवित्र पावन धाम माना जाता है, ठीक उसी प्रकार आर्मीनिया का राष्ट्रीय प्रतीक माउंट अरारत है। दरअसल आर्मीनिया के लोगों का यह मानना है कि पैगंबर मुख्य की कश्ती माउंट अरारत में ही स्थित है, इसलिए यहाँ के लोग माउंट अरारत को बहुत ही पवित्र मानते हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, यह माउंट अरारत आर्मीनिया में नहीं बल्कि ये तुर्की देश में स्थित है। सर्वप्रथम ईसाई धर्म को मान्यता प्राप्त। दोस्तों, आर्मीनिया का इतिहास बहुत ही रहस्यमय माना जाता है। दोस्तों, यह दुनिया का पहला देश है जिसने ईसाई धर्म को सर्वप्रथम सन 301 में ही राष्ट्र धर्म घोषित कर दिया गया था। दोस्तों, ईसाई धर्म के विशेषज्ञों के माने तो ईसाई धर्म के प्रचार में आर्मीनिया देश का बहुत बड़ा योगदान है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि दुनिया का पहला चर्च पवित्र एचमियाडजिन पहला राज्य है जहां 4वीं शताब्दी में दुनिया का पहला चर्च बनाया गया था। दोस्तों, इस जगह को आर्मीनिया के सभी चर्चों का मुख्यालय भी माना जाता है। दोस्तों, साथ ही यह जगह दुनिया की सबसे ज्यादा देखी जाने वाली तीर्थ स्थलों में से एक माना जाता है। आर्मीनिया एक विचित्र देश। दोस्तों, आर्मीनिया एक विकसित देश होने के बावजूद इस देश को बेहद ही खतरनाक देश माना जाता है। दोस्तों, आर्मीनिया के अपने पड़ोसी देशों के साथ संबंध बेहद ही खराब है, खास करके अजरबैजान के साथ, जिसके साथ कई बार युद्ध हो चुका है और अगला युद्ध कब शुरू हो जाए यह भी बताना मुश्किल है। दोस्तों, साथ ही तुर्की देश के भी साथ संबंध इसका अच्छा नहीं माना जाता है। बेहद ही आकर्षक देश आर्मीनिया। दोस्तों, आर्मीनिया अपनी पुरानी सभ्यता, खूबसूरती एवं संस्कृति के लिए जाना जाता है। दोस्तों, यहाँ पर देखने लायक अनेकों दर्शनीय स्थल मौजूद हैं। दोस्तों, जहाँ पर दुनिया के ज्यादातर देशों में हर जगह का टिकट का प्राइस वहाँ के स्थानीय लोगों के लिए कम और फॉरेन टूरिस्टों के लिए काफी ज्यादा होता है, लेकिन आर्मीनिया एक ऐसा देश है जहाँ पर टिकट का मूल्य वहाँ के लोगों और टूरिस्ट के लिए बिल्कुल समान है। दोस्तों, आर्मीनिया में स्थित एरावेन सिटी बेहद ही खूबसूरत सिटी में से एक मानी जाती है, जिसकी इमारतों की रंग गुलाबी गुलाबी दिखाई पड़ती है, जिस वजह से इस सिटी को पिंक सिटी भी कहा जाता है। दोस्तों, वर्ल्ड ब्यूटी फॉरेन के एक सर्वे के अनुसार आर्मीनिया की लड़की बेहद ही खूबसूरत और हुस्न की मलिका होती है। दोस्तों, यहाँ की लड़कियों का रंग काफी गोरा होता है, जिस वजह से ये काफी आकर्षक एवं खूबसूरत दिखाई देती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टाटा।